question number 23 में हमने function find करना है उस interval की उपर जहां पर वो increasing हो किस interval की उपर decreasing है कहाँ पर concave up है कहाँ पर concave down है और x coordinates क्या है point of inflection पे again सबसे पहले आपने क्या करना है function का derivative ले लेना है क्योंकि cubic root है तो power front पे आ जाएगी और power में से एक minus कर देंगे 1 over 3 minus 1 और inside वाले का derivative ले जाएटेव ले जाएटेए x square plus x plus 1 इसका derivative तो या जाएगा 1 over 3 x square plus x plus 1 मैंसे minus करेंगे ते बन जाएगा minus 2 or 3 और x square का derivative 2x और x का derivative 1 और plus 1 का derivative 0 अब ये power negative में इसका अगर हम नीचे लेके जाएगा हमारे पास ये वाले derivative बन जाएगा 2x plus 1 divided by 3 times x square plus x plus 1 whole to the power 2 or 3 अगर आप इसको ऐसे रहने दें तो जाएदा बहतर है second derivative के लिए अब हमने find out करना है कि function increasing कब है और decreasing कब है उसके लिए हम क्या कर देते हैं कि first derivative को equal to zero put कर देते हैं ठीक है अब ये zero कहां पर आएगा लेकिन नीचे वाले जीरो हो नहीं सकते हैं अब इसमें जो denominator है वो जोंकि complex आता है जबिए आप इसको solve करेंगे x square plus x plus 1 को तो इससे जो answer आता है वो complex नमर जाते हैं इसलिए denominator जीरो नहीं हो सकता क्योंकि ये complex आता है तो इससे कोई answer नहीं आएगा first derivative के लिए और second derivative के लिए भी तो अब 2x plus 1 equals to zero है वो वाहित के से जिसका आपका derivator के आता है equals to zero आता है तो इसको solve करते हैं तो हम सरमार अपास क्याता है minus 1 over 2 that means कि अब इसको हम real number line के उपर draw कर कर दें वहीं आ जाता है minus 1 over 2 दो interval बनते हैं minus infinity 2 minus 1 over 2 again increasing और decreasing में हम point को include करते हैं बाकियों में नहीं करते हैं अब इन दोनों के पर हमने देखना है कि function increasing और decreasing है उसके लिए हम क्या करते हैं कि इसमें से कोई point ले ले लेते हैं अगर हम इसकी बात कर रहे हूं हम let कर देते हैं हम let कर देते हैं कि x is equal to इस interval में से minus 1 क्योंकि यहाँ पर क्या हैगा minus 1 आएगा फिर minus 2 की minus half है अगर हम minus 1 चूज करके इसको double derivative first derivative के अंदर put कर दें let's see क्या answer क्या आता है minus 1 plus 1 जहां जहां भी x है आप वहां पर क्या put कर दें minus 1 यह plus इस minus के साथ cancel ऊपर आएगा minus 2 plus 1 minus 1 और नीचे आएगा 3 times 1 का square क्या हैगा 1 और इसकी power 2 और 3 again 1 so the answer is negative less than 0 आ रहा है that means के function क्या है इस interval के उपर आपका f क्या है f is decreasing पहली चीज़ के लिए होगी अब इसके लिए देखना है के इसके उपर function क्या increasing और decreasing तो हम minus 1 के बाद 0 आएगा फिर 1 आएगा and so on अगर मैं x को 0 ले जूँ अगर मैं x को 0 ले जूँ इसको derivative के अंदर पुट कर वें 2 times 0 plus 1 3 times 0 का square 0 plus 1 इससे क्या रहा है 1 over 3 which is positive इसका मतलब है कि इस वाल इंटरवर के उपर f क्या है f increasing है f is increasing कौन सेंटर रोल की उपर minus 1 over 2 plus infinity अब कि अप एंड डाउन के लिए हम क्या करते है कि फार्स derivative का दुबारा derivative ले जैते है अब ये भी है आपके पास और ये भी है एक ही चीज़े दोनों difference क्या है यहाँ पे आपको quotient rule लगाना पड़ेगा इसमें आपको product rule लगाना पड़ेगा आपकी मर्जी है जो आपको अच्छा लगता हो जो आपसे अच्छा होता हो आप वो कर दें ज़रूरी नहीं है कि आपका derivative double derivative ये ही आए तो first derivative के उपर दुबहरा derivative apply करते है 3 जो था हो मैंने 1 over 3 वायर निकाल देखने के constant है 2x plus 1 as it is आ गया और x square plus x plus 1 to the power minus 1 over 2 इसका हम derivative ले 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 plus x square plus x plus 1 minus 2 or 3 as it is आ जाए और second वाले काम derivative ले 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 यह product बूल आपका एस यहांज़ जाएगा 1 over 3 2x plus 1 इसका derivative अगर हम ले ले तो power front पे आ जेगी और में से एक माइनस कर देंगे और फिर इनसाड वाले का डरिवेटिव इच इस 2x प्लस 1 प्लस यह अज़िटेज आएगा और इस वाले का डरिवेटिव क्या आए 2 है तो 2 साथ मुल्टिपला हो जाएगा अब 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 इसको सिंप्लिपाई कर दें यह 1 over 3 इसका साथ मुल्टिपला होगा तो यह माइनस 2 by 9 और यह और यह 2 टाम बजाएगा पावर 2 और इसका अगर हम नीचे लेके जाए इसको हैट कर दें तो क्या हैगा माइनस 5 by 3 अगर हम इसको नीचे लेके जाए तो पॉसिटेव बजाएगा यहां से क्या हैगा माइनस 5 by 3 नीचे लेके जाए दीनोमियाटर में तो प्लस 5 by 3 चीज़ तरह 2 पर रहने दें और इसको नीचे लेके जाएगा जाएगा पॉसिटेव 2 by 3 ठीक है? अब आप इसका LCM ले या इसको एजटेव सौफ कर दे अगर इसका LCM ले तो हम दोनों को 5 by 3 करना है अगर मैं इसको exactly इसी जीज़ की x2 प्लस x प्लस 1 पावर 1 से मल्टिप्लाइ कर दूँ तो यह भी क्या बन जाएगा? 5 5 by 3 तो इसी चीज़ को मैं उपर भी फिर मल्टिप्लाइ परना है अब दोनों का LCM क्या है? सेम है x2 प्लस x प्लस 1 और 5 by 3 और यहाँ पर 9 है denominator में यहाँ पर नहीं है यह हम लिख देपे अब यह हमरे पास denominator में सारा कुछ यहाँ से आज़ेगा minus 2 times अगर मैं इसको उपन कर दू 4x square plus 1 plus 4x और यहाँ से आज़ेगा 18 x square plus 18x plus 1 तो अगर आप मजीद सिंप्लिफाइ कर दें तो यहाँ से माइन 8x square plus 1 plus minus minus 2 minus 8 x plus 18x square plus 18x plus 1 sorry plus 18 इसको बीद पास्टो यहाँ सम्पलिफे नहीं होगा ड़ूर बाय x plus 1 ज़ए पावफवे नहीं क कर देंगा पास्टो अब यह बीज़़्े यह भी स्कुवार है यह सिंपल पीया जाएगा मान है पास्टो 10x square plus sorry minus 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 26x square 4 plus 10x plus 16 divided by 9x square plus x plus 1 whole power उपर वाला इस format में लेकर आना है ठीक है तो अब इसमें से अगर हम 2 common ले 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 बलके ये 10 10x ही है अब इसमें से अगर हम 2 common ले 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 ये बन जाएगा minus 2 common ले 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 तो बन जाएगा 13x square plus 5x divided by 9x square plus x plus 1 whole तो ये 2 नही है 3 है अब इसको आफेक्टराइस कर दें तो आफेक्टराइस कर देंगे अब के पास ये चीज़ आ जाएगी इसको अब देख ले ते हैं कि इसको देख ले ते हैं वो चीज़ आती है नहीं x square और minus x plus 2x minus 2 that means kis square plus x minus 2 ये आना चाहिए है हमारे पास कौन सी चीज़ ही है चाम नहीं यहाँ पर एक चीज मिसिंग की विया यहां पर यह वन ओर त्री जो था यह भी वहां मल्टिप्लाई हो ना वन ओर त्री यहाँ पर अलड़ी त्री था इसको नाइन करना था तो हम इसको जी से मल्टिप्लाई कर दो तो यह नीजे वाला तो 9 होगे उपर वाला 6 होगा 18 नहीं होगा त्या बन जाएगा पर 6 यह भी 6 और यह भी 6 यह भी 6 यह भी 6 यह भी 6 अब यहां से क्या आएगा मैनस 2 यहां से क्या आएगा मैनस 2 एक्स और यहां से क्या आएगा प्लस 4 यह मसा कर मैनस 2 कॉमन ले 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 हमारे पास क्या चीज़ बचाएगा अब नेक्स आपने क्या करना है अगेन नियुमिरेटर हमने क्या करना है यहां से दो वेली जा रही है एक यहां से आएगी एक्स इक्स इक्स तू मैनस 2 और यहां से क्या आएगी एक्स इक्स इक्स तू 1 तो इंटर्वल क्या बनेगे हमारे पास मैनस 2 और 1 एक है मैनस इंफिनिटी से लेकर मैनस 2 तक घुजरा मैनस 2 से 1 तक और 1 से पोस्ट इंफिनिटी तक यह तीन इंटर्वल हैं हमने इन तीनों में देखना है कहां कानकेव अप है कहां कानकेव डाउन है तो आपने सिंपल यह करना है कि जो आपका डबल डेरिवेटिव आया हुआ है यह वाला यह यह जो उपर आया हुआ है यह वाला आपने पहले इंटर्वल में से एक पॉइंट उठा लेना है मैनस 3 ले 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 एकस माइनस 3 ले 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 इसके अंदर पुट करें चेक करें कि ग्रेटर देन 0 आता है यह लेस देन 0 आता है चुंकि एक कनकेव आपके लिए आया हुए और यह दोनों डाउन के लिए इसका मतलब इसके उपर क्या होगा कनकेव डाउन होगा एकस डाबल प्राइम क्या होगा बेस देन 0 आएगा इसके उपर भी बेस देन 0 आएगा अगर आप एकस परस करो 2 ले लो और minus 1 और इसके दरमेयन अगर मैं x को 0 ले ले लेता हूँ तो f double prime greater than 0 आना चाहिए है ठीक है अब next हमने कहा था कि point of inflection के लिए आप double derivative group is to 0 कर देते हो कैसे हमारे पास अलोड़ी दो values आएगी 1 minus 1 2 और 1 1 अभी दोनों में से कि दोनों point of inflection हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं उसको कैसे चेक करते हैं अब minus 2 के left पर देखें अगर मैं minus 2 के बात करूँ minus 2 के left पर क्या है minus 2 के left पर f double prime is less than 0 उसके right पर greater than 0 concavity change हो रही है इसलिए minus 2 क्या है point of inflection है अब one को देखना है कि one point of inflection है इसके left पर देखें double derivative पर positive है right पर negative है again concavity change हो रही है यह भी क्या है point of inflection है x value of या x coordinate of point of inflection